वालो दोस्तों स्वागते आपका आमारी यूटूब चानल पर आज कोड़े में हम बात करने वाले आप कैशिपाई इस एप्लिकेशन से कोभी मोबाईल EMI पर कैसे करीद सकते हो तो चेले बिना कुछ देर कोड़ों को शुरूरात करते हैं मोबल करीदने के लिए आपको कैशिपाई अप्लिकेशन ओपन करना है बाईपोन का ओप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे उसका बाद जितने भी मोबल पोन यहाँ से बेचने के लिए होंगे सारे के सारे आपका पर मिल जाएंगे यहाँ पर आप देख से तो EMI एवबल एसा दिखा रहा है जैसे के मुझे आप पर जो आइपोन है यहाँ पर एक करीदना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा यहाँ से EMI का ओप्शन आपका पर दिख जाएगा जैसे के देख से तो इस तरीके से आजएगा और इसी इंट्र आपको सेकंड नंबर पर मिल जाएगा इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद बहुत सरे एक्टा ओप्शन आपका आपका नजर आ जाएंगे तो मैं अभी प्रलाग सारे के सारे ओप्शन आपको आपको आपर दिखा देता हूँ यासे इस तरह के से आप इस पर क्लिक करेंगे, continue to payment का option है, आप इस पर क्लिक करेंगे, यासे उसके बाद इस तरह की इंटरबेस आ जाएगा, निचे आपको आना है, निचे आने का बाद यासे देशे तो इस तरह की से आपको दिख जाएगा, ऐसे बुछ सारे option आपको एसे भी दिख जाएगे, सबसे पहले आपको EMI का option मिल जाएगा, नहीं तो आप online payment करकर भी mobile buy कर सकते हो, ऐसे already यासे देख जाएगा, जो application है, उसका नाम और 0% का EMI cost आपका पर लगेगा, और आप यासे mobile buy कर सकते हो, इसका option आपको select करकर रहना देना है, यासे complete order का option है, आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह के से आजएगा आपको next interface आपको दिकतर दीतो, यासे देख दो नहीं, यासे कुछ load लेने के बाद इस तरह के से next interface आपके पास आजएगा, यासे सब से पहले जो भी mobile number डालते हो, उस पर OTP आपको send किया जाएगा, यासे शारी के सारी information आपको बताई जाएगे, last म डाउन पेमिट कितना करना पड़ेगा उसके बाद यासे देशे तो कितना इस्टा आपको पे करना पड़ेगा ओभी बताया जा रहा है जैसे के देख सकतू यासे डाउन पेमिट आपको इतना करना पड़ेगा दस हजार का उसके बाद फोर मन्त के लिए आपको आपको आपक प्लिक करने पड़े हैं उसके लिए आपको स्टंप मीत का जो भी सारे आपशन से मज़ेना चाँप तो आपको यहाँ पर EMI का जो भी option मिल जाता है सारे के सारे आपको जो snapmeet जो application है इसी पर शोग करतेगा तो इस तरीके से आप EMI पर mobile ले सकते हो तो अगर आपको कोई भी एस्टा प्रब्लम आ जाते तो comment में बता सकते हो उसका reply में जोरू देने की कोशिश करूँगा आपक